हाँ तो भाई लोग यार, कैसे उम्मीद है कि आप लोग यार बढ़िया होंगे, आपकी लाइफ नंबर उनकी चल रही होगी। तो देखो, इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक नई हिंदी डब मूवी के बारे में, और जिसका नाम है akashaganga2 movie आई थी मलयालम सिनेमा की तरफ से, और फाइनली आज इसका हिंदी डब प्रीमियर होने वाला है। फिर यार ज्यादा नहीं करते और स्टार्ट करते इसका रिव्यू, पर इस इंट्रो के बाद। तो देखो यार, वैसे तो हम बात करते हैं पहले स्टार कास्ट के बारे में, पर इसमें जो स्टार कास्ट है उनका नाम मुझे पता नहीं है और ना ही मैं पता करने गया, क्योंकि यार अगर आप किसी के काम से इंप्रेस होते हो तभी तो पता करते हो, और मेरे को ऐसा कुछ खास काम देखने को मिला नहीं है, तो इसी वजह से ज़्यादा पता करने गया नहीं, पर फिर भी आपके लिए नाम डाल दूंगा ऊपर, चाहो तो रोक के वीडियो को पढ़ सकते हो। उसके बाद यार बात निकल के आती है कि इसकी स्टोरी क्या है, पूरी कहानी क्या है, क्या प्लॉट रखती है हमारे सामने। तो स्टोरी यार फोकस करती है एक ऐसे कैरेक्टर के ऊपर जो नास्तिक है और एक आश्रम का सच उजागर करने के चक्कर में लगी हुई है। हाँ, फीमेल कैरेक्टर है। उसके बाद यार उसके साथ क्या क्या होता है और आने वाले टाइम में स्टोरी में क्या क्या होगा, इन सब बातों को जानने के लिए तो आपको देखना होगा मूवी को, जो मिल जाएगी यूट्यूब पर आठ बजे से फ्री में। पर हाँ, अगर आप देखने जाओगे तो कुछ ना जाए तो आपका टाइम तो जाएगा ही। तो क्या आपको अपने टाइम को बर्बाद करना चाहिए नहीं करना चाहिए, प्लस मूवी कैसे लगने वाली है, कितनी पसंद आने वाली है, एक्टिंग कैसे देखने को मिलने वाली है, प्लस प्लस यार बहुत सारी बातें जिसके बारे में आपको जानना जरूरी है, उन सबको बताएंगे। तो यार स्टोरी में जिस तरीके से कहानी को डाला गया है सुपर नेचुरल के साथ में, एक आश्रम के अराउंड में घूमती है, प्लस एक कैरेक्टर है जो मेडिकल स्टूडेंट है उसके अराउंड में घूमती है, वो सब चीज़ें यार आपने बहुत पहले बहुत सारी मूवीज में देखी होंगी, लगभग यार बहुत सारी। और यही एक पॉइंट ही है यार, पहले की यार साउथ की मूवीज देख लो या फिर बॉलीवुड की मूवीज देख लो, कि यार यही पॉइंट होता है सारी horror movies की, कि यार एक ऐसा कैरेक्टर होगा जो डरता नहीं है, ऊपर से वो नास्तिक है, किसी चीज में मानता भी नहीं है, फिर उसके सामने यार कुछ ऐसा होता है जिससे वो इन सब चीजों को मानना स्टार्ट कर देता है। और वो ऐसी स्टोरी आपको यहाँ भी देखने को मिलती है। यहाँ पे जो आश्रम वाला कांड ऐड किया गया है वो आपको थोड़ा बहुत इंप्रेस करेगा और कुछ नया लाएगा इस पूरे प्लॉट में। और हाँ, यहाँ पे जो कैरेक्टर राइटिंग है वो मेरे को ओवरऑल अच्छी लगी, जिसको इतना इंपॉर्टेंट देना चाहिए उस हिसाब से मूवी उसको देती है। हाँ, ये नहीं है कि जानबूझ के यार फालतू की चीजें दिखाए और फालतू की लव स्टोरी है बाकी सब चीजें जानबूझ के बाढ़े जा रही हो, ये सब चीजें नहीं है मूवी में, जो यार इस मूवी के लिए सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। तो अगर आप एक हिंदी डब ऑडियंस हो तो मूवी में यार कुछ चीजें आपको ऐसे देखने को मिल जाएंगी, जैसे थोड़ी बहुत कॉमेडी और बाकी सब चीजें जो आपको इंप्रेस कर देगी, लगभग यार हंड्रेड परसेंट कर देती हैं। साथ में जो टेलिंग का तरीका, साथ में साथ में जो टेलिंग का तरीका लगा, मतलब जो निरेशन है पूरी स्टोरी का, वो भी मेरे को ओके ओके लगा, काम चल जाएगा। बात करें अगर इसके स्क्रीन प्ले के बारे में, तो मूवी को जब मैं देखने बैठा तो यार मेरे को स्टार्टिंग थोड़ी बहुत स्लो लगी। जो कैरेक्टर है इसमें उनमें कोई ऑडियंस कनेक्शन नहीं है, काफी टाइम वेट करने के बाद यार किसी कैरेक्टर से आप कनेक्ट कर पाओगे। फिर यार साथ में मूवी का स्टार्टिंग का पॉइंट काफी स्लो है, जिसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अपने मेन पॉइंट पर आते आते काफी टाइम लग जाता है मूवी को, और कई कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस कराते कराते। मूवी के स्क्रीन प्ले में जो सस्पेंस और ट्विस्ट है वो भी इतने बड़े वाले नहीं है कि जो आपको झटका देंगे।
और हॉरर भी छोड़ दो यार, अगर आपको सस्पेंस और ट्विस्ट वाली मूवी पसंद आती है तो इस मूवी के सस्पेंस और जो ट्विस्ट है, वो आपको पहले से पता होंगे कि मूवी कैसे टर्न करेगी और क्या क्या दिखाएगी। जो प्रोडक्शन वैल्यू है ओवरऑल अच्छी है, वो आपको पसंद आने वाली है, उसमें कोई खास कमी नहीं है। बात करनी हो अगर इसके बैकग्राउंड स्कोर के बारे में तो वो भी मेरे को ओके ओके लगा, काम चल जाएगा। एक्टिंग के बारे में पहले बोल चुका हूँ कि हाँ जो भी स्टार कास्ट है, मुझे उन लोगों का काम उतना बढ़िया ना लगा जितना अच्छा होना चाहिए उनके कैरेक्टर के हिसाब से, और उसको और अच्छा प्ले कर सकते थे लोग, पर किया नहीं है। मतलब यार एक्टिंग से आप इंप्रेस नहीं होने वाले हो। तो फाइनल बात कर ले अगर इस मूवी के बारे में तो अगर आपको एक मीडियम रेंज की horror movie चाहिए प्लस अगर आप hindi dubbed मूवीज देखना पसंद करते हो मिस नहीं करते हो, और आपको पता है कि वहाँ से कुछ मसाला ऐसा देखने को मिल जाएगा जो आपको हंसाएगा और थोड़ा बहुत इंजॉय करवा देगा तो फिर यार जाओ, देखो एंजॉय करो। अगर आप एक सीरियस ऑडियंस हो, एक अच्छी horror movie चाहते हो तो यार पास में मत भटकना। कुछ ज़्यादा अच्छा देखने को नहीं मिलता है, ना ही मूवी ज़्यादा डराती है। फिर यार अब आगे आपकी मर्ज़ी, अगर आपको देखना हो तो जाओ, देखो एंजॉय करो। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। कुछ बोलना हो तो कमेंट करके बता देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।